नमस्कार दोस्तों, मैं जेपी डांडिया आप सभी का मेरे YouTube channel Dandia electrical study पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में पढ़ेंगे ओम का नियम क्या होता है, ओम का नियम कहाँ लागू होता है, ओम का नियम क्या संबंध बताता है, ओम का नियम का प्रयोग क्यों किया जाता है, ओम के नियम के अनुसार डीसी परिपथों को हल कर किस प्रकार से किया जाता है और ओम का नियम लागू होने की शर्तें क्या क्या हैं, ओम का नियम की शर्तें और क्या हैं, इन सभी बातों को आज पढ़ेंगे। तो दोस्तों, ओम का नियम को पूरा संपूर्ण अध्ययन करने के लिए, ओम के नियम की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए, इन सभी बातों को जानने के लिए वीडियो को लास्ट एंड तक देखते रहिए, ताकि आपको आगामी आने वाली किसी भी प्रकार की परीक्षा में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो, उत्तर देते समय आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी हो। और आज का दोस्तों अपना D.C.Theory का चैप्टर शुरू होने जा रहा है, जिसमें पहला चैप्टर आ रहा है ओम का नियम। बाकी बेसिक इलेक्ट्रिकल की 25 क्लास के लगभग पूरी हो चुकी हैं, जिनमें ये प्रतिरोध, वोल्टेज, धारा, इन सब के बारे में का चालक, कुचालक, अर्धचालक, सोल्डरिंग, आग, अग्निशामक यंत्र के प्रकार, सभी प्रकार की क्लासें पूरी हो चुकी हैं। तो इन सभी बातों को जानने के लिए पिछली वीडियो को एक बार अवश्य देख लें, ताकि आपको आगे की डीसी सर्किट पढ़ने के लिए, D.C.Theory पढ़ने के लिए, मशीनों को पढ़ने के लिए किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज ओम का नियम क्या होता है। देखो, ओम का नियम किसने प्रतिपादित किया? ओम का नियम सन 1827 में। कब? सन 1827 में जर्मन के भौतिक वैज्ञानिक, भौतिक जर्मन के भौतिकविद George Simon Ohm, George Simon German के भौतिकविद, मतलब कि एक भौतिक बात थी जिसमें जर्मन के वैज्ञानिक थे जॉर्ज साइमन ओम ने सन 1827 में अपने नियम प्रतिपादित किए। इस नियम में क्या बताया कि विद्युत धारा, वोल्टेज और प्रतिरोध में क्या संबंध होता है। इसलिए विद्युत धारा, प्रतिरोध और वोल्टेज में संबंध स्थापित करने के लिए ओम ने अपने नियम प्रतिपादित किए, जिसे ओम का नियम कहते हैं। इसमें क्या था, देखो ये होता है ओम के नियम के अनुसार किसी बंद परिपथ में, किसी बंद परिपथ या लूप में, ये लूप है या परिपथ है, बंद परिपथ या लूप में जब आप वोल्टेज लगाओगे, वोल्टेज लगाया, इस वोल्टेज के अनुसार विद्युत धारा प्रवाहित होगी, तो ये विद्युत धारा, ये विद्युत धारा प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर के समानुपाती होती है। मतलब कि I समानुपाती V ये होता है, प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर के समानुपाती होती है, अर्थात ये उत्पन्न विभवांतर इस प्रतिरोध के समानुपाती होता है। हम ये लिख सकते हैं कि उत्पन्न विभवांतर विद्युत धारा के प्रवाहित विद्युत धारा के समानुपाती होता है। कब होता है? जब इसकी भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होता है, इस परिपथ या इस प्रतिरोध की भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं हो, अर्थात ये एक आदर्श प्रतिरोध लगा देते हैं।
आदर्श प्रतिरोध क्या होता है? जिसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता, नो चेंजिंग, मतलब कि इसका मान जैसा जैसे 100 ओम का है तो 100 ओम ही रहेगा। इसलिए कहते हैं इसकी भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं हो तो इस प्रतिरोध के दोनों सिरों पर उत्पन्न विभवांतर इसमें से प्रवाहित हो रही विद्युत धारा के समानुपाती होता है, या इस वोल्टेज के फलस्वरूप इस परिपथ या इस प्रतिरोध में जो धारा प्रवाहित होती है वो इस विभवांतर के समानुपाती होता है। एक तो ये आगे, तो यहाँ क्या वी आर, वी आर क्या है? विभवांतर, प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर है, पोटेंशियल डिफरेंस है। दूसरा आई क्या है? विद्युत धारा। ये विद्युत धारा इस प्रतिरोध में से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा किसके फलस्वरूप, यहाँ आपने वोल्टेज लगाया इसके फलस्वरूप, और ये है प्रतिरोध। तो इसमें परिभाषा आ गई। इसमें ये कह सकते हैं कि नियत ताप पर या आदर्श प्रतिरोध में से प्रवाहित विद्युत धारा उस प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर के समानुपाती होती है, अर्थात लगाए गए वोल्टेज के समानुपाती होती है, जब तक कि उसकी भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं हो, अर्थात इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं हो। इसलिए आदर्श प्रतिरोध लगा देते हैं तो इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसे कि इसका प्रतिरोध कब बदलता है, देखो तापमान के आधार पर। यह कह सकते हैं कि नियत तापमान पर, ठीक है ना, नियत तापमान पर और नियत भौतिक अवस्था के आधार पर इस प्रतिरोध में से प्रवाहित धारा इस विभवांतर के समानुपाती होती है। तो ये लिख सकते हैं कि नियत ताप, नियत ताप व भौतिक अवस्था पर किसी प्रतिरोध के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर उसमें से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के समानुपाती होता है, या प्रवाहित विद्युत धारा, प्रवाहित विद्युत धारा उस विभवांतर के समानुपाती होती है। अर्थात I समानुपाती भी, इसको यह भी लिख सकते हैं कि V समानुपाती I, ये आता है। इसमें क्या होता है, देखो आपने वोल्टेज लगाया, विद्युत धारा प्रवाहित हुई, ये प्रतिरोध का मान जब बदलेगा तो विद्युत धारा का मान बदल जाएगा। तो हम ये लिख सकते हैं कि प्रवाहित विद्युत धारा प्रतिरोध के विलोमानुपाती होती है, I समानुपाती वन अपॉन आर, इस प्रतिरोध के विलोमानुपाती होती है और इस विभवांतर के समानुपाती होती है। इसका मतलब ये आ गया कि ओम ने करंट, वोल्टेज व प्रतिरोध के बीच संबंध स्थापित करने के लिए अपने नियम प्रतिपादित किए थे। ठीक है, अब आगे इसमें देखो V समानुपाती I आती है। ठीक है ना, V समानुपाती I, इसको अपने एक ओम के त्रिभुज से समझ सकते हैं कि ओम के त्रिभुज में क्या बताया कि इन तीनों का संबंध कैसे स्थापित किया जा सकता है और कैसे डीसी परिपथों का कैलकुलेशन किया जा सकता है, न्यूमेरिकल को कैसे हल किया जा सकता है। ये तो थी बात इसकी। तो इसमें क्या देखो ये आ गई, ये जब आप इसको आदर्श रखोगे इसकी भौतिक अवस्था, भौतिक अवस्था कौन कौन सी आती है, देखो भौतिक अवस्था ये आती है जिसमें आता है तापमान आ गया, ताप, दाब और पदार्थ की प्रकृति, प्रतिरोध की प्रकृति, ये आ गई भौतिक अवस्था इसकी। मतलब कि जब आप एक बार प्रैक्टिकल करते हो, जैसे कि यहां से आपने दो, दो सौ वोल्टेज लगाए, ठीक है, और यहां इसका मान 100 ओम है, 200 वोल्ट लगाए और 100 ओम है। यदि आपने 200 वोल्टेज 100 ओम पर लगाते हो तो आता है कि धारा का मान कितना होगा, धारा होती है वी बटे आर, यहाँ वी का मान 200 और ये 100, धारा का मान 2 एम्पीयर होता है। ये 2 एम्पीयर कब रहेगा, जब आप इस प्रतिरोध को, ये कहता है कि जब आप इस प्रतिरोध को नियत रखोगे, ठीक है, नियत रखेंगे, प्रतिरोध के मान में कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, तो वोल्टेज आपने 200 की बजाय 300 लगा दिया, 300 बढ़ा दिया, या 200 की बजाय 400 बढ़ा दिया आप लोगों ने प्रतिरोध, ये वोल्टेज कितना बढ़ा दिया 400, तो वोल्टेज का मान दो गुणा 200 से 400 किया तो धारा कितनी चली जाएगी, दो गुणा, दो गुणा मतलब धारा कितनी थी 2 एम्पीयर, अब कितनी हो जाएगी 4 एम्पीयर। इसका मतलब ये होता है कि इस वोल्टेज के समानुपाती होती है। लेकिन जब आप प्रतिरोध के मान को परिवर्तन कर देते हो तो 2 से 4 हो ये निर्धारित नहीं है, जितना प्रतिरोध बढ़ेगा उतनी धारा घटेगी और जितना घटेगा उतनी धारा बढ़ेगी। इसलिए कह सकते हैं कि धारा प्रतिरोध की विलोमानुपाती होती है और धारा इस लगाए गए वोल्टेज के समानुपाती होती है। अर्थात किसी बंद परिपथ में लगाया गया वोल्टेज तथा उसके फलस्वरूप बहने वाली धारा लगाए गए वोल्टेज के समानुपाती होती है, अर्थात और इस प्रतिरोध के विलोमानुपाती होती है, जब तक आप इसकी भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं करोगे। अब आती है कि V समानुपाती I होता है, तो इसको समझते कैसे, देखो एक ओम के त्रिभुज के अनुसार इसको समझ सकते हैं कि ओम ने अपने त्रिभुज के अनुसार क्या बताया। ये देखो ये आता है V समानुपाती I, इसका मतलब कि वोल्टेज धारा बढ़ेगी तो विभवांतर बढ़ेगा, या फिर I समानुपाती V, वोल्टेज बढ़ेगा तो धारा बढ़ेगी। इसलिए ओम के त्रिभुज से इन तीनों का संबंध ऐसे स्थापित होता है। ये ओम का त्रिभुज है, देखो V I R, यह V volt वोल्टेज, ये आर रेजिस्टेंस और ये I ये करंट, इसकी इकाई वोल्ट और इसकी इकाई ओम और इसकी इकाई एम्पियर।
और ये ओम होती है। अब देखो आप, ये होता है कि V समानुपाती I, देखो इसका संबंध कैसे स्थापित होता है, V समानुपाती I, यहाँ समानुपाती क्या है, प्रोपोर्शनल क्या है, ये है, ये कांस्टेंट है। मतलब कि यहाँ जब भी आप किसी पेपर में या किसी फॉर्मूले में आपको समानुपाती लगता है, इस समानुपाती का मतलब होता है कि यहाँ कुछ चीजें छुपी हुई हैं जो कांस्टेंट होते हैं, नियत होते हैं। यदि उनके मान में परिवर्तन होता है तो ये संबंध स्थापित नहीं होता है। इसका मतलब यहाँ कुछ कांस्टेंट रखा गया है, मतलब नियत रखा गया है जिसके मान में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। यदि यहाँ परिवर्तन होता है कांस्टेंट में तो ये दोनों का संबंध स्थापित इस नियम के अनुसार नहीं होता है। तो यहाँ किसको कांस्टेंट रखा, तो ये होता है ये कांस्टेंट, मतलब नियतांक होता है, नियतांक मतलब नियत होता है, इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता। और यहाँ नियतांक किसको रखा, ये होता है रेजिस्टेंस ये। अब मैंने आपको बताया कि ताप, ताप बढ़ने से इसका प्रतिरोध बढ़ता है, क्योंकि धातु चालकों का प्रतिरोध आपने यदि नहीं पढ़ा है तो पिछले वीडियो आप एक बार देखना कि चालक, अर्धचालक और कुचालक क्या होते हैं, इनका तापमान के आधार पर प्रतिरोध में क्या परिवर्तन होता है। अब होता है कि शुद्ध धातु चालकों का प्रतिरोध तापमान बढ़ने से बढ़ता है और तापमान घटने से घटता है। यदि यहाँ इसका तापमान बढ़ जाता है तो इसका प्रतिरोध बढ़ जाएगा और प्रतिरोध बढ़ेगा तो इन दोनों का संबंध जो बताया गया है उसके अनुसार नहीं होगा, क्योंकि तापमान बढ़ेगा प्रतिरोध बढ़ेगा, प्रतिरोध बढ़ेगा तो धारा घटेगी। इसका मतलब ये होता है कि यहाँ नियत रखा गया रेजिस्टेंस को, इसको समानुपाती को यहाँ क्या कह सकते हैं, समानुपाती क्या है, ये प्रतिरोध है। यदि इस समानुपाती को हटा देते हैं यहाँ से, समान यदि फॉर्मूला पूरा करते हैं, समानुपाती को हटा देते हैं, V बराबर इस समानुपाती के बराबर क्या लगाया, V। अब हो गया कि यहाँ इसका मतलब R होता है, क्योंकि इसको हटाया और ये I, तो ये लिख सकते हैं कि V बराबर I इंटू आर। ये इस फॉर्मूले से निकल के आता है कि धारा करंट व वोल्टेज, ये अपना वोल्टेज करंट व प्रतिरोध के गुणनफल के समानुपाती होता है। तो ये आता है कि वोल्टेज करंट व प्रतिरोध के गुणनफल के समानुपाती होता है, V समानुपाती I, V बराबर I इंटू आर, ये होता है इस ओम के नियम अनुसार। जब भी आपको तीनों के संबंध हो गए ना, ये वोल्टेज भी आ गया और ये अपनी धारा भी आ गई, प्रतिरोध भी आ गई, इसलिए इसको कह सकते हैं कि वी आई आर ओम का वी आई आर त्रिभुज होता है। ये किसका है, ओम का। इस ओम के वी आई आर त्रिभुज से अपन तीनों का संबंध स्थापित कर सकते हैं। एक तो ये आता है। अब आगे कि इसका कैलकुलेशन कैसे करेंगे, किस प्रकार से इनकी मान की गणना करेंगे, ये देखते हैं कि आगे और क्या होता है इस संबंध में, इनकी इकाइयां क्या होती है, इकाइयों का कन्वर्जन कैसे होता है वो देखते हैं। अब दोस्तों आपसे इस ओम के नियम अनुसार तीन बातें पूछी जाएंगी कि वोल्टेज का धारा से क्या संबंध है, वोल्टेज का प्रतिरोध से क्या संबंध है, धारा का प्रतिरोध से क्या संबंध है, तीनों का संबंध पूछा जाएगा। तो अब आगे कि धारा, ये वोल्टेज का इस, इस अपना धारा क्या संबंध है कि वोल्टेज धारा के समानुपाती, कि विभवांतर धारा के समानुपाती या धारा वोल्टेज के समानुपाती होती है। एक तो यह आता है कि परिपथ या प्रतिरोध में से प्रवाहित धारा, प्रवाहित धारा प्रतिरोध के तो विलोमानुपाती होती है, धारा आई प्रतिरोध के विलोमानुपाती, होती है। एक तो ये आ गई विलोमानुपाती मतलब धारा, जैसे ये I समानुपाती वन अपॉन आर एक ये होती है। अब अगर इन दोनों का संबंध तो पूछा जाएगा, सबसे पहला संबंध पूछा जाएगा कि प्रतिरोध का धारा का क्या संबंध है। प्रतिरोध बढ़ेगा धारा घटेगी, प्रतिरोध बढ़ेगा धारा घटेगी, और प्रतिरोध घटेगा तो धारा बढ़ेगी। अब आगे कि ये वी, ये आ गए ना कि यहाँ ये स, ये अपना होता है समानुपाती। अब पूछा जाएगा कि इस नियतांक का मतलब क्या होता है। जैसे आपने, मैंने आपको बताया कि नियतांक आर होता है, यहाँ क्या है, नियतांक आर है, और आर बराबर देखो आर बराबर वी बटे आई, तो यहाँ लिख सकते हैं कि वी बटे आई, ये सॉरी वी बटे आई ये ओम के नियम में नियतांक होता है। ये प्रश्न काफी बार आ गया, वी बटे आई होता है, आप लोगों के प्रश्न पूछा जाता है वी बटे आई, वी अपॉन आई क्या होता है, वी अपॉन आई होता है, ये प्रतिरोध होता है। लेकिन ओम के नियम में प्रतिरोध किसको माना गया है, नियतांक, कांस्टेंट, समानुपाती, ये जो सिंबल है इसको माना गया है। तो यहाँ आता है कि वी बटे आई क्या होता है, नियतांक होता है, और ये प्रतिरोध को भी नियतांक के नाम से, कांस्टेंट के नाम से भी जानते हैं, ये ऐसा होता है। अब अब वी बराबर I इंटू आर, एक तो निष्कर्ष ये निकल के आता है कि वोल्टेज करंट व प्रतिरोध के गुणनफल के समानुपाती होता है। एक तो ये आता है, इसका मतलब होता है कि यदि एक एम्पियर का करंट एक ओम में प्रवाहित होता है तो वहां पर लगाए गए वोल्टेज का मान एक वोल्ट होता है। एक तो याद रखना। तो इसकी इकाई देखो, एम्पियर की इकाई, धारा की इकाई क्या थी, धारा की इकाई एम्पियर है, तो इस पर, इस वोल्टेज की इकाई क्या है, ये तो होता है वोल्टेज, ओके। इस वोल्ट, वोल्टेज की इकाई वोल्ट होती है, तो धारा की इकाई क्या है, देखो धारा की इकाई ये है कि I की इकाई एम्पियर होती है और आर की इकाई ओम होती है। तो वोल्टेज की इकाई, इस वोल्ट की इकाई क्या लिख सकते हैं, एम्पियर ओम। वी की इकाई एम्पियर ओम होती है, ये याद रखना बात। वोल्टेज की इकाई एम्पियर ओम होती है या फिर वोल्टेज होती है। तो वोल्टेज किसे कहते हैं, एक ओम के प्रतिरोध में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो जाती है तो वहां पर लगाए गए बल का मान एक वोल्टेज होता है। एक तो ये आता है, और दूसरा आता है यदि यहाँ पे V के मान को स्थिर रखा जाए, देखो दूसरी बात आती है V के मान को स्थिर रखा जाए, यहाँ पे V के मान को स्थिर रखा, ठीक है ना, V के मान को स्थिर रखा और प्रतिरोध के मान को आप बढ़ाओगे। यदि आपने इस V को स्थिर रखा, V का मान 400 था फिर भी 400, और बाद यदि आप इसका प्रैक्टिकल करोगे, यदि आप न्यूमेरिकल हल करते हो 400 होता है, तो R घटेगा किसके, V के, V को स्थिर रखते हुए, नियतांक रखते हुए, V को स्थिर रखते हुए यदि आप इस प्रतिरोध के मान को बढ़ाओगे घटाओगे तो धारा का मान बढ़ जाएगा, और आप इस प्रतिरोध के मान को बढ़ाओगे तो धारा का मान घट जाएगा। ये तो थी I समानुपाती वन अपॉन आर. ठीक, ये तो है ये। अब आगे कि V का बराबर I R, तो R बराबर देखो R बराबर V बटे I। दूसरी बात बताता हूँ कि R बराबर V बटे I, इसका मतलब होता है कि एक ओम किसे कहते हैं, यदि एक वोल्ट लगाने से, एक वोल्ट का बल लगाने से यदि एक एम्पीयर की धारा प्रवाहित हो जाती है तो उस प्रतिरोध का मान एक ओम होता है। तो इस प्रतिरोध की इकाई क्या थी, ओम होती है। लेकिन दूसरे यदि चरणों से देखा जाए, ओम के नियम अनुसार देखा जाए तो ये होता है कि R बराबर होता, R की इकाई, R की यूनिट क्या होती है, वोल्ट प्रति एम्पियर। ये देखना वोल्ट, क्योंकि वोल्ट प्रति एम्पियर, एक वोल्ट का बल लगाने से एक एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उस प्रतिरोध का मान एक ओम होता है। तो आर की यूनिट क्या होगी, प्रतिरोध की यूनिट होगी वोल्ट एम्पियर। लेकिन दूसरे शब्दों में देखा जाए, देखो दोस्तों, आर बराबर यदि वी आई है, तो मैं एक आपको यूनिट और बताता हूं इनमें संबंध क्या होता है। आर बराबर वी आई है, यदि आप इसको यदि हल करते हो, इस समीकरण को हल करते हो तो क्या आता है, यहाँ वी, वी के ऊपर घात किसके एक, यहाँ आई के ऊपर घात क्या है एक। अब आई की इकाई, इसकी इकाई वोल्ट, देखो वोल्ट की घात एक और यहाँ एम्पियर की घात एक। अब आप इसको यदि एम्पियर को ऊपर ले जाते हो बिल्कुल सीधे संपुला में, यदि आप इसको भिन्न रूप से न करके आप साधारण रूप से करते हो, साधारण समीकरण बनाते हो, तो आता आर बराबर आता है वोल्ट इंटू एम्पियर की घात माइनस एक, ये भी इस ओम की इकाई होती है, याद रखना बात। तो वोल्ट एम्पियर की घात माइनस एक क्या होती है, ये भी एक प्रकार का प्रतिरोध होता है। तो दूसरा संबंध आ गया इसमें, इसका संबंध इनके दोनों को ये गुणनफल के समानुपाती और इसका संबंध वोल्टेज इसके ये अपने वोल्टेज अपॉन आर और आर का संबंध वोल्टेज अपॉन आई होता है। दो बातें आ गई। तो अब निकल के आता है आई बराबर वी बटे आर, आई बराबर वी बटे आर ये आता है। मतलब कि एक वोल्ट एक ओम के प्रतिरोध में एक वोल्ट लगाने से एक एम्पियर धारा प्रवाहित होती है। तो ये होता है कि आई की इकाई, धारा की इकाई क्या होती है, एम्पियर होती है। लेकिन ओम के नियम अनुसार संबंध देखा जाए, ओम के नियम से संबंध देखा जाए, इस ग्राफ से देखा जाए, इस सर्किट से देखा जाए, तो धारा की इकाई क्या होती है, वी बटे आर, वोल्टेज की इकाई वोल्ट, इसलिए आई बराबर होता है वोल्ट अपॉन ओम, प्रतिरोध की इकाई ओम। अब आगे वोल्ट अपॉन ओम होता है, तो ये हो गया कि आई धारा की इकाई होगी वोल्ट प्रति ओम होता है। एक आती है वोल्ट प्रति ओम किसकी इकाई होगी, धारा की इकाई होगी। लेकिन यदि इसका आपको सिंपल शब्दों में देखा जाए, आपको इसके भिन्न रूप से न देखकर आप सिंपल शब्दों में देखा जाए तो धारा की इकाई होती है। धारा बराबर क्या होता है कि वोल्ट ओम की घात माइनस एक, ये भी वोल्ट की इकाई होती है, इस धारा की इकाई होती है। तो तीनों का संबंध आ गया कि वोल्टेज का करंट से क्या संबंध है, वोल्टेज का धारा से क्या संबंध है, वोल्टेज का प्रतिरोध इससे क्या संबंध है और प्रतिरोध का इस धारा से क्या संबंध है, तीनों का तीनों संबंध आ गया। यदि आप इसको एक न्यूमेरिकल की तरह देखा जाए, न्यूमेरिकल से इसको हल किया जाए तो तीनों के तीनों फॉर्मूले ओम के वी आई आर त्रिभुज से सिंपल रूप से निकल सकते हैं। अब आता है कि इस विभवांतर और धारा के बीच ग्राफ कैसे खींचा जाता है। ये प्रश्न काफी बार आ जाता है कि निम्न में से कौन सा ग्राफ, कौन सा वक्र ओम के नियम को प्रदर्शित करता है। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना, और जो दोस्त पहली बार वीडियो को देख रहे हैं वो निमी पैटर्न के आधार पर संपूर्ण सिलेबस पढ़ने के लिए, अच्छे से अच्छी तैयारी करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि आपको भविष्य में इलेक्ट्रिकल से संबंधित किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो और आप आसानी से आगामी आने वाले परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करके अपनी सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। ग्राफ मैंने आपको बताया कि ये यहाँ से ये क्या है, ये धारा, देखो ये आई और ये क्या है, वोल्टेज। अब आप इसके बीच ग्राफ खींचोगे, मैंने आपको बताया कि वोल्टेज बढ़ाएंगे तो धारा बढ़ेगी, क्योंकि V समानुपाती I या I समानुपाती V होता है। वोल्टेज बढ़ाएंगे, देखो जैसे ये 100, 200, 300, 400, 500 मान लेते हैं, 500, ये 1, 2, 3, 4 और ये 5। यहाँ कांस्टेंट किसको रखेंगे, आर को। मैं लिख देना यहाँ आर कांस्टेंट है, मतलब नियतांक है। तो फिर करेंगे थी 100 वोल्टेज, यहाँ से 0 वोल्टेज से मान लो 1 से 2 वोल्टेज जो ये आपने बढ़ाया तो धीरे धीरे धारा बढ़ेगी, तो ये आगे 100 वोल्टेज बढ़ाया तो धारा ऊपर की धारा बढ़ी, तो ये आ गया यहाँ से ये आपने 100 की जगह 200 किया तो धारा 100 पे यदि 1 एम्पीयर थी 200 पे कितनी चली जाएगी, 200 एम्पीयर, तो एक ये आ गया ग्राफ आपका। फिर 300 बढ़ाया धारा 3 एम्पीयर चलेगी, क्योंकि वोल्टेज बढ़ेगा, यदि आर कांस्टेंट है वोल्टेज बढ़ेगा। फिर 400 किया तो 404 एम्पीयर धारा आ गई, 500 किया तो 5 एम्पीयर धारा आ गई। तो इसका मतलब ये निकलता है ये, ये यहाँ से ये आ गया, ये सीधी की सीधी वक्र रेखा खींचेगी। इसका मतलब ये आता है कि यहाँ से ये ना देखिए आपको पूरा ग्राफ नहीं देखे, सीधा आएगा आपके पास कि ओम के नियम अनुसार निम्न में कौन सा संबंध करंट व वोल्टेज को दर्शाता है। ये आ गया करंट व वोल्टेज, सीधी रेखा आएगी। यहाँ V बराबर आई आर, आपको लिखा कुछ नहीं मिलेगा। निम्न में से कौन सा वक्र ओम के नियम को प्रदर्शित करता है या ओम के नियम को दर्शाता है। तो ये तो ओम के नियम में किसका वक्र है, V और I का, V व I के बीच वक्र या कर्व होता है, ग्राफ होता है। एक तो ये आता है। फिर आता है कि ओम के नियम अनुसार धारा व प्रतिरोध के बीच का वक्र क्या है, कौन सा संबंध दर्शाता है। तो उसमें आता है, देखो देखिए आता है कि ये तो धारा और ये आर। आपने देखा कि I समानुपाती I बराबर वन अपॉन आर होता है, ठीक है ना, वन अपॉन आर होता है। यदि I समानुपाती वन अपॉन आर है तो यहाँ लिखा मिलेगा, देखो I समानुपाती वन अपॉन आर, इसका मतलब समानुपाती के यहाँ किसको कांस्टेंट रखा, वोल्टेज को कांस्टेंट रखा गया है। यहाँ वोल्टेज बराबर है, वोल्टेज को कांस्टेंट रखोगे तो धारा प्रतिरोध की विलोमानुपाती होगी। इसका मतलब कि धारा आप वोल्टेज प्रतिरोध के मान को घटाओगे तो धारा बढ़ेगी। इसका ये आता है कि आज जैसे ये 100 ओम, 200, 300, 400, 500, 1 2 3 4 5 एम्पीयर धारा। जैसे कि आपने 300 ये है, 300 ओम पे इसका, इसमें धारा का मान मान लीजिए कि 3 एम्पीयर है। अब क्या होगा, यदि 300 ओम पे 3 एम्पीयर है, आपने प्रतिरोध के मान को बढ़ाया, ठीक है, प्रतिरोध के मान को बढ़ाया, धारा घट जाएगी तो धारा घट के यहाँ आ जाएगी, ये आ गई। फिर आपने प्रतिरोध बढ़ाया, धारा घट के यहाँ आ गई, तो फिर क्या होगा, ये लाइन, फिर आप प्रतिरोध घटाओगे, सौ, तीन सौ से 200 लेके आओगे तो धारा ऊपर चली जाएगी, धारा बढ़ जाएगी। तो आ गया ये सीधी की सीधी लाइन किसकी आती है, ये, ये, ये प्रदर्शित करती है कि आर व आई में क्या संबंध है, ये प्रदर्शित करती है। ये वक्र किसका है, आई व आर के बीच का वक्र ग्राफ है जो ओम के नियम अनुसार दर्शाता है, जबकि वोल्टेज को कांस्टेंट रखा जाएगा, ये आता है। तो दो बातें आ गई आपके सामने करके। अब एक छोटा सा न्यूमेरिकल देखते हैं। देखो प्रश्न कैसे आता है, यदि ओम के नियम अनुसार मान लीजिए यदि आप प्रतिरोध के मान को कांस्टेंट रखते हुए यदि किसी परिपथ में धारा का मान 5 एम्पीयर है और लगाए गए वोल्टेज का मान 200 वोल्ट था, यदि वोल्टेज का मान बढ़ाकर 400 कर दिया जाए तो धारा कितनी चलेगी। इसका मतलब ये आता है कि वोल्टेज 200 से 400 किया, 2 गुना वोल्टेज बढ़ाया तो धारा का मान कितना जाएगा, 2 गुना। धारा 2 एम्पीयर थी तो 4 चली जाएगी, धारा 5 एम्पीयर थी तो 10 चली जाएगी। यदि वोल्टेज के मान को घटा दिया जाए, जितना वोल्टेज घटाया जाएगा उतनी ही धारा घटेगी, और जितना वोल्टेज बढ़ाया जाएगा, जिस रेशियो से घटाया जाएगा उसी रेशियो से धारा घटेगी, और जिस रेशियो से वोल्टेज बढ़ाया जाएगा उसी रेशियो से धारा बढ़ेगी। अब आता है एक छोटा सा न्यूमेरिकल करके देखते हैं। देखो न्यूमेरिकल में क्या आता है, देखो न्यूमेरिकल में आता है कि इसका मान 25 किलो ओम मान लेते हैं, 25 किलो ओम। अब किलो ओम का मतलब एक तो ओम होता है, देखो ओम kilo ohm, mega ohm और गीगा ओम। फिर आगे बड़ी सीरीज आती है, यहाँ देखो ओम, यहाँ था एक हज़ार से मल्टीप्लाई, एक हज़ार ओम, एक किलो ओम, दस की घात छः ओम, मेगा ओम, ठीक है ना, और दस की घात नौ ओम गीगा ओम में एक गीगा ओम, एक मेगा ओम, एक किलो ओम और ये ओम ये आता है। अब आगे यहाँ से लगाया गया वोल्टेज का मान मान लीजिए कि 200, इस वोल्टेज, इस प्रतिरोध के आर पर कितना वोल्टेज लगाया, 200 वोल्टेज लगाया, तो धारा का मान क्या होगा देखो, अब वोल्टेज कितना लगाया 200, प्रतिरोध का मान कितना 25 किलो ओम, I बराबर आप लोगों ने देखा वी I R त्रिभुज से, I बराबर वी बटे आर होता है, वी का मान 200, प्रतिरोध का मान 25 किलो ओम होता है। इसका मतलब ये आ गया कि 200 अपॉन पच्चीस हजार या फिर 25 गुणा टेन टू पावर थ्री होगी। अब इसका मतलब ये आ गया कि पच्चीस हजार ओम हो गया। यदि आप इसको यदि हल करते हैं तो क्या आता है देखो, दो सौ बटे पच्चीस हजार आ गया, दो सौ बटे पच्चीस हजार आ गया। यदि आप दो सौ बटे पच्चीस हजार को हल करो, एक दो एक दो, ये आ गया दो बटे दो सौ पचास और दो सौ पचास में एक बटे एक सौ पच्चीस आ गया। एक में यदि एक सौ पच्चीस का यदि हल करते हैं तो लगभग आता है साढ़े बारह पच्चीस ढाई सौ जीरो पॉइंट जीरो जीरो आठ के लगभग आता है। ये हो गई अपनी धारा का मान आता है, ठीक है ना। ये धारा किस में आ गई, इसमें आ गई। यदि आप इस कांस्टेंट, इस 25 किलो ओम को कांस्टेंट रखते हैं, अब देखो बात, 25 किलो ओम को कांस्टेंट रखते हैं, इसका मान नहीं परिवर्तित करते हो और आप वोल्टेज के मान को चार गुना 200 से कितना कर दिया तो धारा का मान कितना चला जाएगा, ये 0.8 से चला जाएगा 0.018, ये चला जाएगा, ठीक है ना। कितना चला जाएगा 0.018, क्योंकि 16 चला जाएगा, क्योंकि धारा दो गुनी चलेगी। यदि आप इस 200 से 100 कर देते हैं अपन, ठीक है ना, 200 से 100 कर देते हैं तो धारा यहाँ से चली जाएगी 0.04, आधी धारा हो जाएगी। याद रखना बात जितना। अब आती है बात, यदि आप इस प्रतिरोध के मान को बदल देते हैं, प्रतिरोध 25 किलो ओम से 30 किलो ओम कर देते हैं तो क्या होता है, धारा का मान घट जाता है, ठीक है ना। ये तो था आपका कन्वर्जन। अब आती है बात कि ओम के नियम अनुसार ओम का नियम कहाँ लागू होता है, ओम का नियम कहाँ लागू नहीं होता है, किस प्रकार के परिपथ में ओम का नियम का सत्यापन कर सकते हैं और क्यों कर सकते हैं, इन सभी बातों को पढ़ेंगे। क्योंकि ओम के नियम की कंडीशन क्या होती है, मैंने आपको बताया कि भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होगा तो ओम का नियम सिद्ध होगा, ओम का नियम लागू होगा। यदि भौतिक अवस्था में परिवर्तन होता तो ओम का नियम का जो संबंध आपको बताया करंट वोल्टेज प्रतिरोध के बीच में, उन संबंधों को सही अच्छे रूप से स्थापित नहीं कर सकते। इसलिए ओम का नियम कहाँ लागू होता है, ओम का नियम कहाँ लागू नहीं होता है, क्यों लागू नहीं होता है, किस प्रकार लागू होता है, इन सभी बातों को जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और आपको वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक जरूर करना और कमेंट्स की कंजूसी मत करना, कमेंट्स जरूर करना। और जो दोस्त पहले बार वीडियो को देख रहे हैं वो निमी पैटर्न के आधार पर इलेक्ट्रिशियन सिलेबस पूरा करने के लिए अच्छे से अच्छी तैयारी करने के लिए और इस चैनल को Dandia Electrical Study चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।
ताकि आपको किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं हो। अब देखते हैं कि ओम का नियम कहाँ लागू होता है, कहाँ लागू नहीं होता है। ओम का नियम और कहाँ लागू नहीं होता है, ये देखना है। टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, काफी बार परीक्षा में क्वेश्चन आए हैं और कंफ्यूज होते हैं। कभी कभार आता है कि एसी या डीसी, एसी डीसी दोनों पर, एसी पर होता है डीसी पर नहीं होता है, डीसी पर होता है एसी पर नहीं होता है, तो कहाँ लागू होता है। देखो ओम के नियम की शर्तें क्या थी? ओम के नियम शर्त ये थी, आप इस प्रतिरोध की भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं करोगे तब तक ओम का नियम लागू होगा। एक आता है मतलब कि प्रतिरोध के मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा तो ओम का नियम लागू होगा। एक तो ये आता है। फिर आता है प्रतिरोध क्यों, अपने पास कंपोनेंट तीन आते हैं। एसी की बात की जाए प्रतिरोध आता है, मतलब कि रजिस्टर, इंडक्टर और कैपेसिटर तीनों आते हैं। तीनों कंपोनेंट जब सर्किट में लगे हुए होते हैं, जैसे कि ये आ गया, ये कैपेसिटर लगा दिया। अब पूछा जाए यहाँ ओम का नियम लागू होगा कि नहीं होगा। यदि इस कैपेसिटर का मान परिवर्तित नहीं होता है, चाहे वोल्टेज बढ़ाओ, टेम्परेचर बढ़ाओ, किसी प्रकार का कोई परिवर्तन करो, यदि इसके मान में परिवर्तन नहीं होता है, मतलब ये कंपोनेंट प्राचल स्थिर रहता है, तो यहाँ ओम का नियम लागू होगा। यस, ये अब इसके मान में परिवर्तन होगा तो ओम का नियम लागू नहीं होगा, एक ही आता है। लेकिन यहाँ रेजिस्टेंस तो नहीं है, यहाँ क्या है, एक्सी है, ठीक है ना, और रेजिस्टेंस इन दोनों में है। यदि यहाँ पे एक्सी के स्थान पर, रेजिस्टेंस के स्थान पर जेड ले लेते हैं, आगे नहीं जेड ले लेते हैं तो ओम का नियम लागू हो जाता है। यदि इसलिए कहते हैं यदि ऐसी परिपथों में ओम के नियम के अनुसार, ठीक है ना, ऐसी परिपथों में ओम का नियम तभी लागू होता है जब प्रतिरोध की अपेक्षा प्रतिरोध की जगह प्रतिबाधा को लिया जाए। याद रखना बात, ओम का नियम ऐसी पर तब लागू होता है कि प्रतिरोध की अपेक्षा प्रतिरोध के स्थान पर प्रतिबाधा को लिया जाए। प्रतिबाधा क्या है, एक प्रकार का रेजिस्टेंस ही होता है। कब होता है, जब रेजिस्टेंस अकेला होता है तो रेजिस्टेंस होता है, लेकिन ये कैपेसिटर लग जाता है और इंडक्टर लग जाता है। जैसे ही आता है, ये इंडक्टर है, यहाँ से आप इंडक्टिव परिपथ लोगे, ओम का नियम लागू होगा कि नहीं होगा? यदि इसका मान परिवर्तित नहीं होगा तो ओम का नियम लागू होगा, यदि इसका मान चेंज हो जाता है तो ओम का नियम लागू नहीं होता। और इसके स्थान पर यदि यहाँ क्या है, एक्सल है, और ये क्या है, I है, और ये आर होता है, यहाँ तारों में इस परिपथ में आर होता है। यदि इन दोनों को मिलाकर यहाँ इन दोनों का कैलकुलेशन करके जेड का मान निकाल लिया जाता है तो ओम का नियम लागू हो जाता है। यदि जेड का मान लेते हैं तो ओम का नियम लागू होता है, एक्सल का मान लेते हैं तो ओम का नियम लागू नहीं होता है। इसलिए कहते हैं ऐसी परिपथों में ओम का नियम लागू होता है जब तक कि उसके कंपोनेंट में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात ये कह सकते हैं अपन कि रेखीय परिपथों में कहा सबसे पहले आ गया रेखीय परिपथ, रेखीय परिपथ में ओम का नियम लागू होता है।
रेखीय परिपथों में लागू होता है। अब रेखीय परिपथ कौन से होते हैं? वे परिपथ जिनमें प्राचल का मान, ठीक है ना, वे परिपथ जिनमें इस प्रतिरोध इंडक्टर कैपेसिटर का मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है तो वो रेखीय परिपथ होते हैं और वहां ओम का नियम लागू होता है। अरेखीय परिपथ में नहीं होता है, अरेखीय परिपथ में इनका मान बदल जाता है, इसलिए कहते हैं अरेखीय परिपथ वो होते हैं जिनमें इनका मान परिवर्तित होता रहता है, वहां ओम का नियम लागू नहीं होता है। तो इसलिए ऐसी परिपथ की कंडीशन आ गई कि कौन से ऐसी परिपथ में ओम का नियम लागू होगा? रेखीय परिपथ होगा, इनमें इनका मान नहीं बदलेगा, प्रतिरोध के स्थान पर प्रतिबाधा ली जाएगी, वहां ओम का नियम लागू होगा। ये तो थी बात एसी की। इसलिए अपन ये नहीं कह सकते कि ओम का नियम एसी पर लागू होगा कि नहीं होगा, होगा, कंडीशन देखी जाएगी। डीसी पर लागू होगा, डीसी पर लागू होगा, अवश्य होगा। ये दो आ गई। तो ओम का नियम एसी व डीसी दोनों पर ही लागू होता है, ठीक है ना। ओम का नियम एसी व डीसी दोनों पर लागू होता है, लेकिन एसी में कंडीशन आ गई ये इनका मान देखा जाएगा बदलता है कि नहीं बदलता। यदि रजिस्टर अकेला लगा है और इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है तो ओम का नियम लागू होगा। अब आगे ये तो होगी रेखीय और अरेखीय परिपथों में। दूसरा आता है ओम के नियम अर्धचालक पर लागू नहीं होता, और कहाँ नहीं होता है? अर्धचालक में, अर्धचालक में लागू नहीं होता है। एक ही याद कर लेना, अर्धचालक में क्यों नहीं होता है? देखो ये आगे कंडीशन क्यों नहीं होता है कि मैं आपको बताया कि धातु का प्रतिरोध तापमान बढ़ाने से बढ़ता है और तापमान घटाने से घटता है, ताप के आधार पर होता है। लेकिन जिनका प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है वहां ओम का नियम लागू नहीं होता है। अर्धचालक का प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक है क्योंकि अर्धचालक को गर्म करोगे प्रतिरोध घटेगा, ठीक है, तो वहां ओम का नियम लागू नहीं होता है। अर्धचालक पर नहीं होता है। अर्धचालक युक्ति में कौन सा आता है? अर्धचालक युक्ति से रेक्टिफायर बनता है, तो रेक्टिफायर परिपथ पर ओम का नियम लागू नहीं होता है। एक याद कर लेना। डायोड रेक्टिफायर किससे बनता है? डायोड। तो कभी क्या नाम आता है? डायोड पर ओम का नियम लागू नहीं होता है। और आगे डायोड किससे बनता है? डायोड को पीएन संधि कहते हैं। कभी कहते हैं पीएन संधि पे ओम का नियम लागू नहीं होता है। अर्धचालक युक्ति पर ओम का नियम लागू नहीं होता, इसलिए कह सकते हैं क्योंकि अर्धचालक युक्ति से इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र आता है, इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र में ओम का नियम लागू लगभग नहीं होता है। अब आती है और क्या होता है? ट्रांजिस्टर होता है, ट्रांजिस्टर पर ओम का नियम लागू नहीं होता है। थर्मिस्टर होता है, थर्मिस्टर कितने प्रकार के? दो प्रकार के। दोस्तों ये रेक्ट ये अपना अर्धचालक रेखीय परिपथ, ये अपना ये थर्मिस्टर, एलडीआर, वीडीआर, ये सब की वीडियो बना रखे हैं। इसलिए इन सभी का अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप पीछे L D R, V D R, thermistor, thermistor कितने प्रकार के होते हैं, किस प्रकार से इनका निर्माण होता है, कहाँ इनका प्रयोग करते हैं, क्यों इनकी आवश्यकता होती है और इनकी इंपॉर्टेंस क्यों होती है, इन सभी बातों को अच्छे तरह से समझा रखा है, बुरी अच्छे तरह से क्लियर कर रखा है। तो आप पीछे की वीडियो में एक बार अवश्य इनको देख लें ताकि आपको इनसे किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो। अर्ध होगी, थर्मिस्टर पे ओम का नियम लागू नहीं होता है, ट्रांजिस्टर पे नहीं होता है, वैक्यूम ट्यूब निर्वात होता है ना, वैक्यूम निर्वात में ओम का नियम लागू नहीं होता है, याद रखना बात। निर्वात ये वैक्यूम, वैक्यूम में क्या आता है, वैक्यूम ट्यूब आती है, वैक्यूम वाल्व आता है, वहां ओम का नियम नहीं होता है। और जहां स्पार्किंग होती है, अपने परिपथ में डीसी की बात करें, डीसी परिपथ में जहां स्पार्किंग होती है वहां भी ओम का नियम लागू नहीं होता है, याद रखना बात। स्पार्किंग होती है, स्पार्किंग से क्या होगा, उष्मा उत्पन्न होगी और वहां का प्रतिरोध, वहां की कंडीशन, वहां की भौतिक अवस्था में परिवर्तन हो जाएगा और वहां ओम का नियम लागू नहीं होगा। एक ही आती है वैक्यूम ट्यूब के बाद रेक्टिफायर आ गया, ये आ गया। फिर आता है कि आर्क लैंप में मैंने आपको बताया ट्रांजिस्टर आ गया, transistor, vacuum tube, rectifier, thermistor और वीडीआर। वीडीआर पे ओम का नियम लागू नहीं होता, वीडीआर और एलडीआर जहां लागू होता है। थर्मिस्टर हो गया, थर्मिस्टर में एनटीसी, पीटीसी, ये ये थर्मिस्टर आते हैं। पीटीसी क्या है, ये रजिस्टर होता है, ये तो होता है सेंसर और ये रेजिस्टेंस होता है, ये होता है रेजिस्टेंसर, ये सेंसर होता है, इन पे ओम का नियम लागू नहीं होता है। फिर आर्क लैंप में ओम का नियम लागू नहीं होता है, क्योंकि आर्क लैंप में स्पार्किंग होती है, वहां पे दो इलेक्ट्रोड जलते हैं और वहां पे स्पार्किंग की तरह ऊष्मा उत्पन्न होती है, जिस वहां पे ओम का नियम लागू नहीं होता है। आर्क लैंप के बाद में यदि आपने देखा जाए यहाँ पे वो विद्युत विश्लेषण जहाँ अपने इलेक्ट्रोलाइसिस की बात करते हैं, डीसी बैटरी की बात करते हैं, दो इलेक्ट्रोड बैटरी में लगाए और दोनों इलेक्ट्रोड ने विद्युत धारा प्रवाहित की थी, एक इलेक्ट्रोड पर गैस निकलना शुरू हो जाती है। उन तो लिख सकते हैं कि उन विद्युत विश्लेषणों में, उन विद्युत रासायनिक क्रिया में ओम का नियम लागू नहीं होता है जहां किसी भी इलेक्ट्रोड पर यदि गैस निकलना शुरू हो जाती है, क्योंकि गैस निकलेगी वहां का तापमान बढ़ेगा और इलेक्ट्रोलाइट का प्रतिरोध घट जाएगा और वहां पे ओम का नियम लागू नहीं होता है। तो वहां पे ओम, ये अपने इलेक्ट्रोलाइट आता है, इलेक्ट्रोलाइट में ओम का नियम लागू नहीं होता है। जैसे इलेक्ट्रोलाइट जैसे विलयन आता है, विलयन, क्योंकि वहां पे गैस निकलेगी, गर्म होगा तो वहां ओम का नियम लागू नहीं होता है। तो कुछ कंडीशनें आती हैं, ओम का नियम कहाँ कहाँ लागू होता है, रेखीय परिपथों में होता है। ऐसी की कंडीशनें आती है वहां ओम का नियम लागू होता है, बाकी ओम का नियम लागू नहीं होता है। जैसे आपको मैंने काफी नाम लिखाए हैं। तो दोस्तों परीक्षा में यही प्रश्न आते हैं कि ओम का नियम लागू कहाँ होता है कहाँ नहीं होता है। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है, ठीक है ना। अगले वीडियो में देखेंगे कि इन तीनों में D.C.Theory के टोटल फॉर्मूले, D.C.Theory के बारह फॉर्मूले, D.C.Theory के बारह फॉर्मूले होते हैं। करंट में वोल्टेज पावर में क्या संबंध होता है, उन संबंधों को देखेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक D.C.Theory में कैलकुलेशन करने के लिए, D.C.Theory के न्यूमेरिकल को हल करने के लिए, D.C.Theory के संपूर्ण या, या अपने परिपथों में करंट वोल्टेज और पावर के मान को ज्ञात करने के लिए जो फॉर्मूले होते हैं उन फॉर्मूला का निर्माण कैसे किया जाता है, आसानी से बड़ी अच्छी तरीके से याद करेंगे, रटनेंगे नहीं, लिखेंगे, समझेंगे, ताकि आपको भविष्य में कभी भी आप ये नहीं कह सकते कि इस D.C.Theory में बारह फॉर्मूले कौन से होते हैं। उनका अगले वीडियो में अध्ययन करेंगे। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना। Thank you दोस्तों।